स्वागत है सभी बच्चों का Sankalp Study hub के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अश्विनी श्रीवास्तव। पिछले वीडियो में gs के प्रश्नों पर एक वीडियो ग्यारह topic को हमने कवर करने का प्रयास किया है। आज की इस वीडियो में अगर आप किसी भी पेपर को देने जा रहे हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश पुलिस हो, ssc हो, rwa rwa या कोई भी परीक्षा जो नज़दीक से अगर आप देने जा रहे हैं, तो उस परीक्षा में देने से पहले आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए। एक वीडियो में बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। आज हम जिन टॉपिकों पे बात करने वाले हैं वो topic हमने पहले से लिख के रखे हैं कि उन टॉपिकों पर हम कवर करेंगे। अस्थ पे बात करेंगे, अम्ल पे बात करेंगे, यंत्र पे बात करेंगे, विज्ञान की शाखाओं पे, अयस्क पर, विटामिन के रोगों पर, दर्शन, घास के मैदान, यूपी प्रोडक्ट और अधिनियमों पर कुछ हमारी इंपॉर्टेंट बात होगी इस पर कि जिस पर प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो समय ना लेते हुए बात करें हम लोग सबसे पहले topic पर। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए और इसको जितनी बार आप देखेंगे, ये तो नहीं कह सकते हैं कि सब कुछ क्लियर हो सकता है, लेकिन हाँ ये है कि जो प्रश्न किसी भी एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते रहते हैं उन पर हमारी चर्चा हो जाएगी इस topic में। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं, अस्थि पे बात करते हैं। क्या-क्या प्रश्न है जो आपके अस्थि से पूछे जा सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले अस्थि, या आप इसको क्या है, हड्डी कह सकते हैं। ठीक, तो इससे क्या-क्या प्रश्न पूछ सकते हैं। पहला ये है रोग बड़ी पूछी जाती है। दूसरा इससे संबंधित कुछ जांचें पूछे जाते हैं, कुछ तत्व जो होते हैं जो संबंधित अस्थियों से संबंधित पूछे जाते रहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, ठीक है, बेसिक में अगर हड्डियों के हम अस्थि की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ा सा ध्यान में रखनी है। अध्ययन की बात कर रहे हैं, अगर अस्थि की बात कर रहे हैं तो आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि इसके लिए अगर कोई विटामिन जिम्मेदार है तो विटामिन डी है। तत्वों की अगर आपसे बात कर रहे हैं तो कौन-कौन से तत्व जिम्मेदार हैं, तो आप बताइएगा कैल्शियम और फास्फोरस। कैल्शियम और फास्फोरस दो तत्व हैं जो हड्डियों के लिए बड़े जिम्मेदार हैं। हड्डियों में सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस ही पाया जाता है। कौन सा विटामिन अस्थि के लिए है, तो आप बताइएगा विटामिन डी आवश्यक में है। ठीक, रोग की अगर बात कर रहे हैं तो आप जरूर ध्यान रखना कि अगर दो तीन रोग हैं, अगर विटामिन डी की कमी हो जाए, विटामिन डी की कमी हो जाए तो दो प्रकार के रोग हैं। एक बच्चों में है, बच्चों में जो होता है इसको हम सूखा रोग बोलते हैं, सूखा रोग बोलते हैं। इसी सूखा रोग को हम लोग रिकेट्स कह सकते हैं भैया। अगर हम वयस्क की हम बात कर रहे हैं तो वयस्क में ध्यान रखना है विटामिन डी की कमी से एक रोग होता है जिसको हम ऑस्टियोमलेशिया कहते हैं। ऑस्टियोमलेशिया एक रोग होता है, है ना। ठीक, इसके अलावा अगर रोगों की बात कर रहे हैं तो आप ध्यान रखना, इधर से लिख देते हैं थोड़ा सा, आप ध्यान रखना है ऑस्टियो पोरोसिस कई बार पूछा जाता है कि ऑस्टियोपोरोसिस क्या है। अब आपको बताते चले, इसमें भी क्या लिखा है, अस्थि, अस्थि मतलब अस्थि लिखा है। यहाँ क्या लिखा है, अस्थि, यानी कि अस्थि लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है सारी चीज़ों। अगर अध्ययन की भी बात करेंगे तो अध्ययन में भी यही लिखा है कि ऑस्टियोलॉजी, ठीक है, ऑस्टियोलॉजी, इसमें भी क्या लिखा है, ऑस्टि, और अस्थि का मतलब ये है आपको इससे रिलेट करना है अस्थि से, तो आपको आसानी के साथ ये सारी चीज़ें याद हो सकती हैं। और क्या पूछा सकते हैं, ठीक है, परीक्षण कई बार पूछा जाता है, जांच हमने पहले लिखा है, परीक्षण पूछा जाता है तो आपको बताना है, एक प्रश्न पूछते हैं बीएमडी परीक्षण, बीएमडी परीक्षण बोन मिनरल डेंसिटी कहते हैं, ठीक है, बोन मिनरल डेंसिटी कहते हैं इसको, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना अस्थियों से। अगर वयस्क में बात कर रहे हैं तो ज़रूर ध्यान रखना, 206 की बात हो रही है। नवजात की अगर बात करने वाले हैं तो ध्यान लीजिएगा 300 हड्डियों की बात चल रही है, ठीक है। कुछ प्रश्न डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं जो सबसे बड़े और सबसे छोटी हड्डियों की बात कर रहे हैं, है ना। तो सबसे बड़ी की बात कर सकते हैं, सबसे छोटी की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ी जो होती है वो फीमर होती है। फीमर कहाँ पाई जाती है, जांघ में। सबसे जो छोटी होती है उसे स्टेपीज कहते हैं। स्टेपीज कहाँ होती है, कान में, जरूर ध्यान रखना है। कुछ हड्डियों पर आपसे पूछ सकते हैं, है ना, कमेंट बॉक्स में बताइए। कुछ हड्डियाँ बहुत पूछी जाती हैं, फेबुला, पटेला, कुछ हड्डियाँ हैं, इससे ज़्यादा हम लोग बात नहीं कर सकते हैं। चलते पॉइंट नंबर दो पे, अम्लों पे बात कर रहे हैं, ठीक है, कि अम्ल पर हमसे कौन-कौन से अम्ल पूछे जा सकते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो किसी भी चीज़ के लिए आपको ये समझना है, ठीक है, कि जब भी कभी भी आपसे पूछ सकते हैं कि अम्लीय क्या चीज़ें होती हैं, तो आपको ध्यान रखना है किसी भी चीज़ का जो पीएच मान है ना, पीएच मान पूछा जाता है, ठीक। अगर किसी चीज़ का पीएच मान जीरो होता है तो हम उसको उदासीन बोलते हैं, ठीक है, उदासीन जैसे हम कह सकते हैं जल। अगर किसी चीज़ का पीएच मान जीरो से ज़्यादा होता है तो हम उसको क्षारीय बोलते हैं, और क्षारीय जैसे रक्त होता है, रक्त का आपसे पूछते हैं जो पीएच वैल्यू होती है रक्त की कितनी होती है, सात दशमलव चार, ठीक है। अगर किसी चीज़ की पीएच वैल्यू है ना, किसी चीज़ की जो पीएच वैल्यू इसमें से दे रहे हैं, ठीक है ना, ये सात लिखा हुआ सॉरी, ठीक है, सात से ज़्यादा होती है तो क्षारीय है। किसी चीज़ का सात पे होगा उदासीन, अगर सात से कम होता है तो सात से कम होगा तो हम क्या कह सकते हैं कि ये अम्लीय होती है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसी पे आगे चलकर बात होगी अम्लीय वर्षा की, है ना। तो अम्लीय वर्षा का भी पीएच मान यानी जल का बहुत कम होता है। क्या क्या प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। कुछ अम्ल ऐसे हैं जो बहुत पूछे जाते हैं, जैसे फार्मिक की भी बात करनी है, एसिटिक की बात करनी है, साइट्रिक बहुत पूछा जाता है, टार्टरिक बहुत पूछा जाता है, आकजेलिक बहुत पूछा जाता है, आकजेलिक। फार्मिक की बात करें या इसी अम्ल को आप मेथनोइक भी कह सकते हैं, ठीक है। ये कहाँ पाया जाता है? चींटी में होता है, बर्रे हो उसमें होता है। मधुमक्खी की हम बात करने वाले हैं, ठीक है, तो मधुमक्खी की बात कर रहे हैं, सारी जगहों पर बिच्छू की बात कर रहे हैं आपसे, है ना, तो ज़रूर ध्यान रखना है। बिच्छू की बात कर रहे हैं, इस सब में फार्मिक अम्ल होता है, मेथनोइक भी कह सकते हैं, ठीक है। अब प्रश्न ये रहा है, एसिटिक अम्ल की बात कर रहे हैं, ठीक, तो एसिटिक जो अम्ल होता है वो कहाँ होता है? वो सिरके में होता है। साइट्रिक अम्ल की बात कर रहे हैं तो जितने भी खट्टे फल होते हैं, जितने भी खट्टे फल होते हैं, विशेष रूप से अगर बात करें नींबू की बात कर रहे हैं, है ना, या संतरा की बात करें, या कोई भी ऐसा अगर खट्टा फल हो तो उसमें साइट्रिक होता है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान में रखें। टार्टरिक अम्ल की बात कर रहे हैं कि टार्टरिक अम्ल कहाँ होता है, तो आप ज़रूर ध्यान रखें, इमली और केला दो बार पूछे गए हैं। ऑक्जेलिक की बात कर रहे हैं तो टमाटर जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। फोटोग्राफी से बात होती है तो इनसे संबंधित में है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, आपसे पूछा जा सकता है टैनिक अम्ल क्या होता है। टैनिक अम्ल हमेशा चाय में पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा यूरिक की बात कर रहे हैं, यूरिक एसिड बताइए, तो यूरिक एसिड कहाँ पाया जाता है? मूत्र में पाया जाता है, ठीक है। ऐसे ही सियालिक बात कर सकते हैं, सियालिक बताओ तो आप बताइएगा आंसू में पाए जाते हैं, ठीक है। इनके अलावा बैटरियों में सल्फ्यूरिक अम्ल पाए जाते हैं। पेट की बात कर रहे हैं तो उसमें एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक पाए जाते हैं। तो ये सारी बातें थोड़ा सा ध्यान में आप लोग रखिएगा अगर पेपर देने जा रहे हैं तो। ये सबसे सारी चीज़ें एक बार आंखों के सामने आपको रिवीजन होकर तो आपको जानी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे की हम लोग बात कर रहे हैं, दो topic हो चुके हैं। यंत्र की बात कर रहे हैं, कौन-कौन से यंत्र आपसे पूछे जा सकते हैं विशेष रूप में है, ठीक है। जैसे आपको बताते चलें कि स्फिग्मो मैनोमीटर पूछा जाता है बहुत, लैक्टोमीटर बहुत पूछा जाता है, रेन गेज बहुत पूछा जाता है, सीस्मोग्राफ बहुत पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। अमीटर ऐसा है कि अमीटर जो प्रश्न है, अमीटर भी कई बार है प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। ऐसे ध्यान रखना आपको। मैनोमीटर की बात कर सकते हैं, लक्स मीटर की बात कर सकते हैं, ठीक है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर की बात कर रहे हैं तो इससे क्या मापा जाएगा? रक्तदाब मापा जाएगा। लैक्टोमीटर की दूध की शुद्धता जब मापनी होती है तो हम मापते हैं लैक्टोमीटर से। रेन गेज से क्या माप सकते हैं? वर्षा मापते हैं। सीस्मोग्राफ से क्या मापा जाता है? आपको बताना है भूकंप मापा जाता है। अमीटर से क्या मापते हैं? तो विद्युत धारा मापी जाती है। मैनोमीटर से क्या मापते हैं? गैसों का दाब मापा जाता है। लक्स मीटर की बात करें तो प्रकाश की जो तीव्रता होती है इस तीव्रता को मापा जाता है। इसके अलावा कई बार पूछे जाते हैं अल्टीमीटर बताइए, अल्टीमीटर बताइए, तो वायुयान की जो ऊंचाई होती है, वायुयान की जो ऊंचाई होती है वो मापी जाती है। फैदोमीटर से बात कर सकते हैं आप, फैदोमीटर बताइए, तो समुद्र की जो गहराई होती है भैया, समुद्र की जो गहराई होती है उसकी बात करें। ठीक है, तो ये कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए। इसके अलावा भी अगर आपसे बात कर सकते हैं, घूमती हुई कोई वस्तु है तो गायरोस्कोप से हम लोग माप सकते हैं। आपसे पूछेंगे समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है, तो कई सारे इसमें संयंत्र हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा आप ध्यान में रख के जरूर चलें। आगे बात करें विज्ञान की शाखाओं की कि कौन-कौन सी ऐसी विज्ञान की शाखा है जो आपको जाननी चाहिए, है ना। तो सबसे पहले ही हमने आपको बताया कि आपको पता होना चाहिए, जैसे ओडोंटोलॉजी पता होना चाहिए, मायोलॉजी पता होना चाहिए, आर निर्थोलॉजी, आर निर्थोलॉजी क्या होता है ये पता होना चाहिए, कैलोलॉजी, कैलोलॉजी क्या होती है, हिप्नोलॉजी क्या होती है। ठीक है, तो ओडोंटोलॉजी की बात कर रहे हैं, किसका अध्ययन है? दांत का अध्ययन है। मायोलॉजी की बात कर रहे हैं तो ज़रूर ध्यान रखिएगा, मांसपेशियों का अध्ययन रहा है ये, मांसपेशियों का अध्ययन है। आर्निर्थों की बात की बात करें तो पक्षियों का अध्ययन है। कैलोलॉजी की बात करें तो सुंदरता का यानी सौंदर्य का अध्ययन कह सकते हैं। हिप्नोलॉजी की बात करें तो नींद का हो सकता है। इसी में आपसे बात कर सकते हैं आनीरोलॉजी बताइए, आनीरोलॉजी ये स्वप्न का है, स्वप्न का है। ठीक है, जैसे हमने बात की थी अभी जेरोंटोलॉजी बताइए, जेरेंटोलॉजी क्या होता है? तो ये वृद्धावस्था का है। ठीक है, वृद्धावस्था का अध्ययन ये है। तो ये ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है थोड़ा सा। पोमोलॉजी पूछी जाती है, पोमोलॉजी पूछी जा सकती है, इक्थियोलॉजी पूछी जा सकती है, एंथोलॉजी पूछी जा सकती है। पोमोलॉजी जो होता है उसमें फल का अध्ययन होता है। इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन होता है। एंथोलॉजी में फूल का अध्ययन होता है। ऐसे ही कई सारी ऐसी शाखाएं हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए, ठीक है। प्रॉपर वीडियो कभी इस पर भी बनाया जाएगा कि आप किसी भी topic को देख के आसानी के साथ आप कैसे याद करें, लेकिन फिलहाल आप पेपर देने जा रहे हैं तो इनको एक बार नज़र देखते हुए ज़रूर जाइएगा, किसी पेपर, पेपर के अंतर्गत में है, है ना। तो ऐसे ही कुछ याद करें, जैसे दांत लिखा है, दांत में देखिए बीच में लिखा है ओ दांत, ओ डोंटो लिखा है, तो आप इसको आसानी के साथ याद कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे ही थोड़ा सा हम लोगों को याद करने का प्रयास करना है, है ना। जैसे लक्स मीटर लिखा हुआ है, लक्स है, लक्स को लगाने से चेहरा कैसे हो जाता है, बिल्कुल प्रकाशमान हो जाता है, चेहरे पर लाइट बढ़ जाती है, कुछ इस तरीके से आपको याद रखना है, है ना। वायुयान, वायुयान है, वायुयान की ऊंचाई पर हम लोग जाते हैं तो ज़्यादा ऊंचाई पर आने पर काफ़ी सारे लोग उल्टी हो जाती है, तो उसे वायुयान पे से आपको याद रखना है अल्टी, उल्टी की तरीके से, ठीक। तो ऐसी जो सारी चीज़ें हैं इनको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, अलग से वीडियो इस पर बनता रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अयस्क पर क्या-क्या चीज़ें हैं, अयस्क पर क्या-क्या चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं, कौन-कौन सी ऐसी अयस्क हैं जिनसे आपको ध्यान में रखना चाहिए, ध्यान रखना है इस पे, इसके लिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है आपको पता होना चाहिए, लोहा जरूर ध्यान हो, सीसा पूछा जाता है, पारा बहुत पूछा जाता है, ठीक है। बॉक्साइट की बात करने वाले हैं, ये जरूर ध्यान रखिएगा, थोरियम, ठीक है। इन सबके जो अयस्क हैं ये बहुत पूछे जाते हैं, इन सब पे आपको पता होना चाहिए। लोहे का जो होता है उसे बोलते हैं हेमेटाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट, सीडेराइट, ठीक है। ये जरूर थोड़ा सा ध्यान रखना है। शीशे का एक पूछा जाता है गैलेना, बहुत बार पूछा गया है। पारा का सिनेबार, ठीक है। बॉक्साइट में ऐसे आता है एल्यूमिनियम लिख करके, एल्यूमिनियम आपको पता होना चाहिए। थोरियम, मोनाजाइट, ठीक है। तो कुछ अयस्क ऐसे हैं जिन अयस्कों पर थोड़ा सा ध्यान में रखना है। आगे बहुत सारे अयस्क आपको मिलेंगे, ठीक है ना। चांदी के क्या होते हैं, सोने के क्या होते हैं, सबके कुछ ना कुछ इसमें अयस्क होते हैं, ठीक है। तो इन पर थोड़ा सा ध्यान में रखते चल रहे हैं। विटामिन के रोगों की बात कर रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग विटामिन और विटामिन से संबंधित कुछ रोग पूछे जा सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले विटामिन की चर्चा हो रही है, है ना। विटामिन की जो खोज करता है वो फंक माने जाते हैं, ठीक है। क्या क्या है, कौन कौन से ऐसे विटामिन हैं, कुछ वसा में घुलनशील होते हैं, कुछ वसा में वसा में विलय होते हैं और कुछ जल में होते हैं, ठीक है। तो जल में जो विलनशील होते हैं वो बीसी होते हैं, वसा में जो होते हैं वो ए डी ई के, चार ऐसे होते हैं, है ना, चार ऐसे होते हैं जो वसा में होते हैं, ये ज़रूर हमें ध्यान रखना है। जो जल में विलय होते हैं वो मानव शरीर में लीवर में संग्रहित नहीं होते, इनकी आवश्यकता हमको बहुत ज़्यादा होती है, है ना। क्या क्या हो सकते हैं इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। A B C D E और के, इनको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। इनके रासायनिक नाम आपसे बहुत पूछे जा सकते हैं। ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल पूछा जाता है, वी का थायमिन होता है, सी का एस्कॉर्बिक एसिड की बात कर रहे हैं, डी का कैल्सीफेरॉल होता है, ई का टोकोफेरॉल और के का होता है फ्ली क्विनोन कह सकते हैं, ठीक है। तो इसी शॉर्टकट में क्या होता है, इन्हीं का जो पहला अक्षर होता है इस अक्षर को हम लोग निकाल देते हैं। इसको रा निकालते हैं, यहाँ था निकालते हैं, यहाँ ए निकालते हैं, यहाँ का निकालते हैं, यहाँ टा लिखाते हैं, यहाँ ऐसे निकालते हैं। जब इनको हम पूरा निकाल के रखते हैं तो एक बन जाती है कि रथ एक टॉफ़ी है, रथ एक टॉफ़ी है, यानी retinol, thiamine, ascorbic acid, calciferol, tocopherol और फ्लीक्विनोन, इन चारों इनके रासायनिक नाम बहुत पूछे जा सकते हैं। अगर इनकी कमी से रोग आपसे पूछे सकते हैं, है ना, कौन-कौन से रोग होते हैं, तो इसकी जो कमी होती है, इनकी कमी से होता है रतौंधी। बी की कमी से जो रोग होता है उसको हम बेरी बेरी कहते हैं, बहुत बार पूछा गया है। आइजक मैन बेरी बेरी चिकित्सा के लिए जाने जाते हैं। सी की बात कर रहे हैं तो इस रोग को क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं स्कर्वी रोग कहते हैं। कैल्सीफेरॉल की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसके लिए हम ठीक सूखा रोग कह सकते हैं, या इसके लिए हमको कहना है रिकेट्स लिख सकते हैं, रिकेट्स, ठीक है। ई की बात कर रहे हैं तो बांझपन की बात कर रहे हैं, और इसकी बात कर रहे हैं तो इसे कहते हैं रक्त का थक्का न जमना, रक्त का थक्का ना जमना। इसके पहले अक्षरों को पकड़ते हैं, रा, यहाँ लिखते हैं वी, यहाँ शा, यहाँ रा, यहाँ वा, यहाँ फिर रा और यहाँ नीचे लिख देते हैं। अब इस लाइन को पूरा ऐड कर देते हैं तो ये विटामिन की कमी से रोग हो जाएगा। रवि सर बरी हुए, एक शब्द आपको याद रखना है, कोई टिक नहीं है। रवि सर बरी हुए शब्द को याद रखना, यहाँ रथ एक टॉफी याद रखना है, यहाँ रवि सर बरी हुए हैं। रा से रतौंधी, बा से बेरी बेरी, ठीक है, सा से स्कर्वी, are से रिकेट्स, वा से बांझपन होता है, ठीक है, जनन शक्ति का कम होना, रा से होता है रक्त का थक्का न जमना, ये बी से बात कर रहे हैं, ठीक है। अगली फिर हम जब कभी चर्चा करेंगे B complex, B one, B two, B three, B four, इनके भी रासायनिक नाम हैं। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो इसको शॉर्ट में करते हैं, ठीक है। आगे चलकर कुछ चीज़ें ओवरऑल आपको बता देते हैं। आँखों से संबंधित अगर कोई विटामिन आपसे पूछी जा सकती है तो आप जरूर बताइएगा। आँख से संबंधित ये है, बी वन की बात कर रहे हैं। चावल की अगर पालिश होती है, है ना, प्रश्न पूछते हैं कि चावल को अगर पालिश किया जाता है तो किस विटामिन की कमी हो जाती है, विटामिन बी वन की कमी हो जाती है। सी की बात कर रहे हैं, शरीर में सबसे ज़्यादा आवश्यकता अगर किसी विटामिन की होती है तो वो सी की है, और सबसे ज़्यादा प्रश्न भी सी से वही बनने वाले हैं। विटामिन डी एक ऐसा है, इस विटामिन को ध्यान रखना है, इसे हार्मोन भी कहा जाता है, है ना, हार्मोन भी कहा जाता है डी को। ई की बात कर रहे हैं, सनशाइन विटामिन के रूप में इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये बात रही सब विटामिनों के दर्शन की बात कर रहे हैं, कौन कौन से ऐसे दर्शन हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये, ये हमेशा थोड़ा सा ध्यान में रखें कि दर्शनों की जो संख्या है वो कितनी मानी गई है, दर्शनों की संख्या छः मानी गई है। और इन छः दर्शनों से कई बार प्रश्न आ जाते हैं इसमें कि सांख्य दर्शन बताइए, योग दर्शन कौन कौन से किसका है, तो इन पर थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। कौन कौन से पूछा सकते हैं, जैसे योग दर्शन पूछा जाता है, न्याय दर्शन बहुत पूछा जाता है, वैशेषिक बहुत पूछा जाता है, उत्तर मीमांसा, पूर्व मीमांसा, ये सब ऐसे प्रश्न रहे हैं, है ना, जिनके बारे में प्रश्न हैं, इसमें आप लिख सकते हैं, है ना। सांख्य हैं, सांख्य दर्शन है, ठीक है। तो सांख्य दर्शन किसका है, कपिल मुनि का है। पूर्व मीमांसा जैमिनी का है, वाद नारायण का है, ये कणाद का है। न्याय की बात कर रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा गौतम मुनि की हम बात कर सकते हैं, योग की बात कर रहे हैं तो पतंजलि की बात कर रहे हैं, ठीक। इसके अलावा जरूर ध्यान रखिएगा चार्वाक दर्शन कभी-कभी पूछा गया है, तो चार्वाक जो दर्शन है वो खाओ पियो मौज उड़ाओ, ये चार्वाक ऋषि का रहा है, है ना। तो कुछ ऐसे तरीके से आपको याद रखना है, है ना। जैसे भी आप अगर आप इसमें से आपको पढ़ना है, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है, है ना। ठीक, शब्द क्या है इसे पकड़ लेते हैं, चार्वाक से एक शब्द आपको पकड़ना है, आपको याद हो जाएगा, यहीं से लिखना है आपको। चार्वाक ने, यही शुरुआत करते हैं, चार्वाक ने योग पथ में बैठकर नाग पूजा की, उसके बाद उन्होंने शाक खाए। ठीक है, ये एक ट्रिक है, एक शब्द है, इस शब्द को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। इसी शब्द में ही आपके जितने सारे दर्शन सब क्लियर हो जाएंगे। चारवाक ने, चारवाक दर्शन चारवाक का है, ठीक है। योग पथ में जैसे पानीपत, जैसे पानीपत सोनीपत, वैसे योगपथ कोई जगह आपको बनानी है। योग पथ में योग से योग है, पथ से पतंजलि है, योग पथ में बैठकर, ठीक, बैठकर, वा से आपका बना हुआ है वैशेषिक दर्शन है, का से कणाद है, ये आप ध्यान रख सकते हैं। नाग पूजा की, ठीक, नाग का मतलब क्या लिखा है, ना से न्याय और गा से गौतम मुनि, ये कर सकते हैं। पूजा की, पूजा का मतलब है पू से पूर्व मीमांसा, जा से जैमिनी। फिर कह रहे हैं उसके बाद, ठीक है, ऊ का मतलब क्या है, उत्तर, उत्तर मीमांसा, बाद का मतलब बाद नारायण। शाक खाए तो शाक का मतलब शाक का मतलब सांख्य और का का मतलब होता है कपिल मुनि, ठीक। तो आप कुछ इस तरीके से याद करेंगे तो आपके दर्शन क्लियर हो जाएंगे। घास के मैदान आपको बताते चलें कि कभी भी अगर घास के मैदानों से प्रश्न आ रहे हैं आपके सामने, तो घास के मैदान की बात करेंगे तो दो प्रकार से हैं, या तो ये उष्ण आपसे पूछेंगे और दूसरा क्या है, ये शीतोष्ण मैदान आपसे पूछ सकते हैं, है ना। तो सब की तो हम बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जैसे उष्ण में आपसे कौन कौन से पूछे जा सकते हैं, सवाना पूछे जा सकते हैं, लानोज पूछे जाते हैं, कंपोज बहुत पूछे जाते हैं, ठीक। शीतोष्ण की बात कर रहे हैं तो वेल्ड की बात करिए, डाउन्स की बात करिए, स्टेपी, ठीक, कई बार आ चुका है, कैंटरबरी, ठीक है, कैंटरबरी जो है कई बार पूछा गया है, ठीक। ऐसे ही ध्यान रखना है आपको, क्या लगना है, पंपास की बात कर रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो बहुत आते हैं, आपको ध्यान में रखना है। सवाना जो है वो घास के मैदान कहाँ है, वो अफ्रीका महाद्वीप में है। हालांकि सवाना एक पर्टिकुलर कोई एरिया में नहीं है, घास के मैदान एक पर्टिकुलर कोई निश्चित एरिया नहीं, बहुत दूर तक विस्तार होता है इनका। लानोज जो है वो कहाँ है, ये वेनेजुएला में है, ये आपको ध्यान में रखना है। कंपोज कहाँ है, कंपोज ब्राज़ील के इस एरिया में है। वेल्ड की हम बात कर रहे हैं तो वेल्ड जो है वो दक्षिण अफ्रीका में है। डाउन्स की बात कर रहे हैं तो डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में है। स्टेपी की बात करें तो यूरोप और एशिया में है ये। कैंटरबरी की बात करें तो न्यूजीलैंड में है, न्यूजीलैंड। पंपास की बात करें तो अर्जेंटीना में है। अर्जेंटीना के अंदर में ये कुछ मैदान हैं, घास के मैदान, जिनको रिवीजन करना चाहिए। ये सब सारी की जितनी चीज़ें आप लिख रहे हैं ये बिल्कुल कम समय में आपको याद हो सकती हैं। किसी दिन प्रॉपर वीडियो बनाएंगे, एक एक वीडियो घास के मैदान पर, जो भी चीज़ें आपको नहीं याद होती हैं वो चुटकियों में आपको याद होंगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बात कर रहे हैं थोड़ा सा यूपी के प्रोडक्टों पर और अधिनियम की। तो क्या-क्या प्रश्न आपसे पूछा सकते हैं ये थोड़ा सा ध्यान में हम लोग रख लें कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल आपको ध्यान में रखना चाहिए। जैसे जब भी कभी पूछा जाता है आपसे पूछ सकते हैं वन्य जीव संरक्षण बताइए, वन संरक्षण बताइए, इसी में नई वन नीति पूछी जाती है, इसी में पूछी जाती है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बताइए, इसी में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम बताना है, जैव विविधता अधिनियम बताना है, जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम बताना है, वायु प्रदूषण नियंत्रण, ठीक है, ये कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा विधवा पुनर्विवाह बहुत पूछा जाता है, विधवा पुनर्विवाह है ना, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम बहुत पूछा जाता है। सूचना और शिक्षा, शिक्षा, ठीक है, इन दोनों का अधिकार अधिनियम यहाँ बहुत पूछा जाता है। यूपी के प्रोडक्टों की अगर हम बात करें तो क्या-क्या पूछे जा सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखें, है ना। जैसे कुछ प्रश्न आपको बहुत विशेष ध्यान में रखने हैं। One district one product Uttar Pradesh में 75 है ना जिलों के अंतर्गत में सबकी बात नहीं करी, लेकिन कुछ बहुत पूछे जा सकते हैं, वो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। जैसे क्या-क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ ये है कि आपसे पूछेंगे जरदोजी, चिकनकारी, ठीक है, पीतल के बर्तन विशेषकर हैं, ताले जरूर ध्यान रखिएगा, चाकू की बात कर रहे हैं, चूड़ी की बात कर रहे हैं, कालीन की बात हो रही है, इत्र की बात हो रही है, ठीक है। इत्र में विशेषकर आपको है जरदोजी की बात कर रहे हैं तो आपको ध्यान में रखना है केवल यही नहीं है, है ना, केवल लखनऊ ही नहीं है कि लखनऊ में ही केवल जरदोजी हाथ से कढ़ाई होती है, है ना। बदायूं का भी यही है। शाहजहाँपुर की बात कर रहे हैं, शाहजहाँपुर की अगर हम बात कर रहे हैं, इन सब के सब जगहों पे जरदोजी है। चिकनकारी की बात करें, चिकनकारी तो आप ध्यान रखिएगा, है ना, लखनऊ यानी जरदोजी और चिकनकारी दोनों लखनऊ में है। पीतल के विशेष बर्तन की बात करें तो आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, पीतल नगरी हम लोग किसे कहते हैं तो मुरादाबाद में है, बहुत बार पूछा जाता है। ताले कहाँ के हैं तो अलीगढ़ को ज़रूर ध्यान रखना है। चाकू की बात कर रहे हैं तो रामपुर की बात कर रहे हैं। चूड़ी की पूछ-, पूछा सकता है तो आप फिरोज़ाबाद को ध्यान में रखिए। कालीन की बात कर रहे हैं तो ज़रूर ध्यान रखना है, चाहे वो मिर्ज़ापुर की बात कर रहे हैं या भदोही की बात करें या सोनभद्र की बात कर रहे हैं, इन सारी जगहों पर क्या है, कालीन बड़ा फेमस है, ये ज़रूर ध्यान में रखे हैं। ठीक, इत्र की बात कर रहे हैं तो इत्र कहाँ का फेमस है, कन्नौज का जो एरिया है वो इत्र के लिए बहुत फेमस रहा है। ठीक है, इनके अलावा अगर इनको हम हटा दें तो क्या-क्या चीज़ें ज़रूर ध्यान रखें। हींग बहुत पूछी जा सकती है, हींग हाथरस के खड़ाऊ आपको बताना है, और कास्ट सेल्फ। ठीक है, इतना थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि खड़ाऊ और कास्ट सेल्फ कहाँ का फेमस है। बाकी इस पर भी कोई ना कोई वीडियो इस पर चलेगी। तो आज के इस topic के अंतर्गत में हम बात करें, देखिए वन्यजीव संरक्षण की हम लोग बात कर रहे हैं तो उन्नीस सौ बहत्तर की बात है। वन संरक्षण उन्नीस सौ अस्सी में है। नई वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में जो कहती है कि तैंतीस परसेंट भागों पर वन होना चाहिए। पर्यावरण और उपभोक्ता संरक्षण जो अधिनियम है वो उन्नीस सौ छियासी में है। जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो की बात कर रहे हैं। जल प्रदूषण उन्नीस सौ चौहत्तर में है। वायु प्रदूषण जो अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यासी में है। विधवा पुनर्विवाह अठारह सौ छप्पन की बात है। सूचना के अधिकार की हम बात करें तो दो हज़ार पाँच की, और अगर शिक्षा की हम बात कर रहे हैं तो ज़रूर ध्यान रखना है दो हज़ार नौ में। ये कुछ अधिनियम के अंतर्गत में है, है ना, जिनको आप पेपर देने से पहले एक बार देखिए और देखने के बाद आप इसको अपनी कॉपी पे नोट करेंगे तो निस्संदेह आप जान लीजिए कि कम समय में चालीस से पैंतालीस मिनट के अंदर में दस topic पर सब कुछ तो नहीं है, लेकिन दस टॉपिकों पर पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण जो प्रश्न हैं उन प्रश्नों को हम लोग कवर कर सकते हैं। ये हमारी इस श्रृंखला में दूसरा पार्ट रहा है। दो दिनों के अंदर में हमने चालीस सॉरी इक्कीस topic को कवर किया है, उससे संबंधित प्रश्नों पर हमने बात की है। आपको पूरा वीडियो कैसा लगा है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर इस तरीके से वीडियो आगे हम कंटिन्यू लगातार रखें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप लोग शेयर करिए। आप देख सकते होंगे कि कितनी मेहनत चल रही है इस समय। पूरी आपकी परीक्षा में बेहतर नंबर आए, किसी एक वीडियो को चालीस मिनट देखने से अच्छा है कि आप चालीस मिनट का ऐसा वीडियो देखिए जिसमें दस बारह टॉपिकों के कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं।
और अगर इस तरीके से अगर आपने अपने आप को रिवीजन किया तो परीक्षाएं बीट करना बहुत मुश्किल कार्य नहीं रहेगा। ठीक है, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, लगातार हमारा प्रयास आपके लिए कुछ अच्छा करने का रहेगा। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद।